कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल इंडियन आयरुवेधिक डॉक्टर पर दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त MKS माई से नहीं ठीक है हम बात कर रहे हैं BMS फर्स्ट इयर के नोट्स के बारे में ठीक है तो पांच सब्जेक्ट आपको पता है संसकर्थ फीजियोलोजी एनाटोमी पदार्द विग्यान और अस्टामीर ठीक है अब मेरे पास ज्यादा स्यादा कमेंट आ रहे हैं कि सर नोट्स एलेवल कराओ लेक्चर्स वीडियो अप्लोड करो तो जब भी मैं लेक्चर्स वीडियो अप्लोड करता हूं तो एक प्रोबलम आती प्रोबलम क्या होती है सबसे बड़ी कि मैं नोट्स लिखवाता हूं आपको तो उसमें वीडियो क्या काफी लोग हो जाता है तो इस्टुटेंट बोलते हैं कि यूटूब पे को ऐसी सुवीदा भी नहीं है कि इसको फास्ट करके चलाया जा सके आप नोट्स भी लिखवा अश्टा अंगर्दे के अब संसकर्थ के मैं कैसे नोट्स लिख गराऊंगा जैसे संसकर्थ का स्लेबस मैंने अपलोड कर रहा है ठीक है तो जिस तरह के स्लेबस अपलोड कर रहा है प्रतेक सब्जेक्ट का स्लेबस अपलोड कर रहा है प्रतेक सब्जेक्ट की मैंने प्रत संसकर्थ की अलग बने हुए, फीजियोलोजी का अलग है अम में चैप्टर वाइस ओर टोपिक वाइस अगर टोपिक छोटा है तो दो-तिन टोपिक एक साथ का इस पीडियो आपम अपको अगर एक टोपिक कोई बड़ा है लाइंडी है तो इसकी पीडियो आपकोई से चैप् संदीक कपी बड़ टोपी कह तो पार्ट बन इस थरीके से मैं थमनील बनांगा तिक है्क है संसकर्ठ तक नौसे नहीं होता है फढ़ना किया नहींSubर तो आपके पास्ट रहेंगे तो फढ़ने में आसाधर रहेगी समझने में आसाधर करेंगी मेरे वीडिएής तो से पहले एक आप दर नोट देख सकते होुली ऊपर ऊपर से यह नहीं थोड़ा थोड़ा देखा तो उसके बाद मेरे मैं जब फढ़ाऊंगा आपको इस्टेडी कराऊंगा तो इजी वे में समझ में आएगा और मैं उन्हीं नोट्सों से फढ़ाऊंगा कोई भी डाउट होता हम कमेंट में ले सकते हो ठीक है अब बात करते हैं अपन संस्कत की तो संसकत का एक पिपर है 100 नंबर का तो इसके कम से कम 50 एक वीडियो बनेंगे इसले बसके तो पचासुरी वो ज्यादा नहीं है और जो वीडियों की लेंट रहेंगे 5-7 तो इस 5-7 मिंटे मैं आपको क्या वताऊंगा नौट्स में क्या क्या है मतलब किण कि टोपि होंगी बहुत सारी ठीक है तो लेकिन जब तक आप देखाऊगे नहीं किसी को सुनोगे नहीं टीचर की बात नहीं मानोगे तो कुछ समझने यागा तो पांच सी ए 7 मिंट का वीडियो रहेगा ज्यादा स्यादा दस मिन्ट का वीडियो रहे यह मैंने अब उसमेंसे important important कौन सा topic है जैसे मैंने संदी किया संदी में कौन सी संदी important है कि स्वर संदी है वेंजन संदी है विसरग संदी है तो इस तरीके से में important topic बताऊंगा उस पीडियाप में की इस पीडियाप में यह topic है इन्वस्टि इंपोर्टेंट यह यह तो आपको याद कर नहीं है ठीक है फिर आल स्लेबस कवर में एक भी topic नहीं चोड़ूँगा चाहिए वो संसकर्त का हो चाहिए प्लेश्ट अलग बनाई हुई है तो अलग अलग वीडियो अपलोड अपलोड गरूँगा ठीक है तो आल स्लेबस कुछ नहीं छूटेगा आपको तो नोट्स की टेंसन खतम आपकी बार बार कमेंट आते ना कि आप लेक्शर्स वीडियो ने बना तो नोट्स की पीडिया भी बेज़ दो ये कमेंट्स आते मेरे पास ज्यादा स्यादा की नौट्स अपलब्द ग्राव नौट्स पलब्द ग्राव तो इन सबसे बचने के लिए मैंने एक सबसे अच्छा और आसान तरीका बता है कि मैं सबके सिक्वेंस सबसे पहले मैं संस्कर्द की बात करूंगा देखो सलेबस समझ में आएगा आपको तो अच्छी तरीके से तो सलेबस देखना वीडियो अपलोड की हो है मैं सलेबस के अनटोमी की इसी तरीके से फिर पदार्त विग्यान की नोट्स अपलब्द करूंगा कुछ हैंडमेड भी है कुछ सी बुक्स के भी है तो मतलब जो अच्छा अच्छा है ना जो मेरे को अच्छा लगता है इजी वे मैं आपको समझ में आएगा उस तरीके से मेरा स्टांग रता है कि मैंने ऐसे पीडिएफ अपलोड करा रहेगी लेकिन इसमें थोड़ा संसोधन करके मैं इंपोर्टेंट कोटेशन जो स्लोक बोलते हैं ठीक है उनको बताऊंगा और कौन-कौन से इंपोर्टेंट टोपिक है वह भी बताऊंगा अलग-अलग चैप्टर की 30 चैप्टर के अलग-अलग पीडियफ मिल जाएगा आपको ओके अब हम कात कर देंगी नोट्स तो मिलें इसमय कौन सा उति उन सबके बारें बात करेंग तो आपको क्या कि समझ में तो आई जाएगा और बहुत कुछ बीच में बहुत सारी बाते चाहिए अरवेद के बारे में तो नोट्स के उपलब्द कराऊंगा तो उनी वीडियो में रहेगा कि 5-7 मिंट का वीडियो रहेगा आपको कुछ समझ में आएगा क्योंकि किताबी बास्ता समझना बहुत मुस्किल होता है अगर मैं आपको मेरे आतों से बने हुए लेकिन मैं जो फीडिया उपलब्द गराऊंगा तो वैस्ट बुक की जो अच्छी है सीक्वेंस वाई है करम वाई है वही के पीडिया उपलब्द कराऊंगा तो इसलिए पांस से साथ मिट का वीडियो पूरा जरूर देखना और रही बात यह कितने दिनों में हो जाएगा सं कि अपने इंपोर्डेंट टोपिक एक साथ बता दे आल सेलेबस को और एक साथ कर ले नहीं प्रिसन कैसे आते है तो इनके लिए अपनों को अलग-अलग बनाने पड़ेंगे इन सब बातों के लिए मैं अलग-अलग टोपिक की पीडिया बना रहा हूं ठीक है तो वीडियो पर सब कुछ मिल रहेगा पहुंचू सब्जेक्ट विद प्रिक्टिकल की जो भी फीजियोलोजी की प्रिक्टिकल है अनटोमी की फ्रेक्टिकल हो भी मैं आपको बताऊंगा तो आपको बिल्कुल परेशान होने की जूरत नहीं है तो बीम इस फ़स्टियर इस्टियर को मै समय में जल्दी से जल्दी फिर फिरी पिर मैं सेकेंड डियर की स्टार्ट परूँऊ फिर थर यीर के इस तरीके से मैं एक हैस सुल यह फॉक्रिक मैं से सब्कूर्य करूंगा耐 तो इसलिए लिए कर रहा हूं आपको इन वीडियो से काफी हेल्प मिलेगी, काफी मदद मिलेगी, एक्जाम में अच्छे मार्श प्राप्त करेंगे, तो चैनल को सस्क्राइब करना न भूले, बैल आइकन को दबाईए, और अपने कॉलेज, अपने फ्रेंड्स, अपने कलिक्स, सबके साथ चैनल को सेर किजिए, थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में,